विक्सिद भारट 2047 इसरफ भाशन के शब्द नहीं है इसके पीछे कठोर परिशम चल रहा है देश के कोटी कोटी जनों के सुझाव लिये जा रहे हैं और हमने देश वाशियों से सुझाव मांगे और मुझे प्रसंदता है कि मेरे देश के करोरों नागरिकों ने विक्सिद भारट 2047 के लिए अंगिनत सुझाव दिये है हर देश वाशी का सपना उसमें प्रतिमिम्बित हो रहा है हर देश वाशी का संकल्प उसमें जलतता है युवा हो गुजुर्ग हो गाउं के लोग हो शहर के लोग हो किसान हो कामदार हो दलीत हो आदिवासी हो पहाड़ों में रहने वाले लोग हैं हर किसी ने 2047 में जब बेश आजादी का सो साल मनाएगा तब तक विश्षित भारत के लिए अनमोल सुझाव दिये हैं और मैं जब इन सुझाओं को देखता था मेरा मन प्रसंद हो रहा था उन्होंने क्या लिखा कुछ लोगों ने कहा कि दुनिया का स्कील केपिटल बनाने का सुझाव हमारे सामने रखाए 2047 विश्षित भारत के लिए कुछ लोगों ने भारत को मैनुफेक्चरिंग का ग्लोबल हब बनाने के लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने भारत के हमारी उनिवर्सिटी ग्लोबल बने इसके लिए सुझाव दिया कुछ लोगों ने ये भी कहा कि क्या आजादी के इतनी सालों के बाद हमारा मीडिया ग्लोबल नहीं होना चाहिए कुछ लोगों ने ये भी कहा कि हमारा स्किल्ड युवा विश्व की पहली पसंद बनना चाहिए कुछ लोगों ने सुझाव दिया भारत को जल्द से जल्द जीवन के हर छेत्र में आत्मंदिर भर बनना चाहिए कई लोगों ने सुझाव दिया कि हमारे किसान जो मोटा अनाज पैदा करते हैं जिसको हम स्री अन्न कहते हैं उस सूपर फूर को दुनिया के हर डाइनिंग टेबल पर पोँचाना है हमें विश्व के पोशन को भी बल देना है और भारत के छोटे किसानों के भी मजबूती देनी है कई लोगों ने सुझाव दिया कि देश-बैस्थानी अस्वराज के संस्ताव से ले करके अनेक की काईयां है उन सब में गवननांस के रिफॉर्म की बहुत जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि न्याय के अंदर जो विलंब हो रहा है उसके प्रतिचिंता जाहिर की और ये भी कहा कि हमारे देश में न्याय ववस्ता में रिफॉर्म की बहुत बड़ी जरूरत है कई लोगों ने लिखा कि कई ग्रिन फिल्ड सिटीज बनाने की अब समय की मांग है किसे ने बढ़ती हुई प्राकृति आपदाओं के बीच शासन प्रतासन में कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए एक अभ्यान चलाने का सुझाव दिया बहुत सारे लोगों ने ये सपना भी देखा है कि अंतरिछ में भारत का स्पेस टेशन जल्द से जल्द बनना चाहिए किसे ने कहा भारत की जो परमपरिक ट्रेडिशनल मेडिसिन है हमारी आउसदी है दुनिया जब आज होलिस्टिक हेल्द केर की तरफ जा रही है तब हमें भारत की परमपरिक आउसदिया और मेलनेस हब के रुपे भारत को विशित करना चाहिए कोई कहते हैं कि अब देर नहीं होने चाहिए भारत जल्द से जल्द दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी एकोनमी बनना चाहिए सात्यों मैं इसलिए पढ़ रहा था कि मेरे देश वाच्यों ने सुझाव दिये मेरे देश के सामाने नागरिक ने ये सुझाव हमें दिये मैं समझता हूँ जब देश वाच्यों की इतनी विशाल सोच हो देश वाच्यों की इतने बड़े सपने हो देश वाच्यों की इन बातों में जब संकल्प जलते हो तब हमारे भीतर एक नया संकल्प द्रड़ बन जाता है हमारे मन में आत्म विश्वात नहीं उचाहिपर पहुँच जाता है और साधियों देश वाच्यों का ये भरोसा सरब कोई इंटलेक्श्वल डिवेट नहीं है ये भरोसा अनुभव से निकला हुआ है ये विश्वास लंबे कालखन के परिश्व के पैदावर है और इसलिए देश का सामान ने मान भी याद करता है जब लाल किले से कहा जाता है कि हिंदुस्तान के अठारह हजार गाउं में समय सिवा में बिजली पहुँचाएंगे और वो काम हो जाता है तब भरोसा मजबूत हो जाता है जब ये तैय होता है का आजहादी के इतने सालों के बाद भी डाई करोर परिवार ऐसे हैं जहां बिजली नहीं है वो अंदेरे में जिंदी की विजारते हैं डाई करोर घरों में बिजली पहुच जाती है तब सामान ने मानवी का भरोसा बढ़ जाता है जब ब्लार किर्जा स्वच्च भारत की बात कही जाए तब इस देश के अगरीम हरोर पंग्ती में बैटे विए लोग हो गाउं के लोग हो गरीब बस्ती में रहने वाले लोग हो छोटे छोटे बच्चे हो हर परिवार के अंदर स्वच्चता क्या वातावन बन जाए स्वच्चता की चर्चा हो स्वच्चता के संदन में एक दोसरे को रोक तोकने का निरंतर प्रयाद कलता रहे मैं समझता हूं कि ये भारत के अंदर आई हुई नई चेतना का प्रतिभिम है जब देश के से तब हमारा गर्व और बढ़ जाता है साथियों हम कैसे भूल सकते हैं कोरणा के वो संकिट काई विश्वा में सबसे तेज गती से करोरों लोकों को वेक्सिनेशन का काम हमारे इसी देशों में हुआ यही देश है जो कभी आतताई आतंकवादी हमें आकर के मार के चले जाते थे जब देश की सेना सर्जिकल स्ट्राइब करती है जब देश की सेना एर स्ट्राइब करती है तो देश के नव जमानों का सीना उंचा हो जाता है तन जाता है गर्व से भर जाता है और यही बाते हैं जो आज एक्सो चालिस करोर देश स्वाच्यों का मन गर्व से भरा हुआ है.